Hi everyone, my name is Shashi Kumar and currently I am pursuing my third F M S. मैं NEET aspirants को दो हज़ार इक्कीस से गाइड कर रहा हूं और मैंने खुद NEET फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करा है। तो मेरे पास टोटल छह साल का एक्सपीरियंस है और इस छह साल के एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आज के इस वीडियो में ये डिस्कशन कर रहा हूं कि वो सारे कौन कौन से कॉमन मिस्टेक्स है जो NEET एस्पिरेंट्स जनरली करते हैं, जिसकी वजह से अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स का भी सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो यार ये वीडियो तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा लाइफ चेंजिंग वीडियो हो सकता है और अगर तुम NEET दो हज़ार चौबीस या पच्चीस के स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को पूरे अच्छे तरीके से देखना, सो that कि तुम्हें रियलाइज हो यार ये मिस्टेक हमें अगले एक साल और दो साल के प्रिपरेशन में बिल्कुल नहीं करना है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहली मिस्टेक से जो मैंने खुद भी करा था, वो है कि ignoring chemistry N C E R T for whole year. यार ये जो मिस्टेक था ना, ये मुझे लास्ट के समय में जाकर रियलाइज हुआ। यार एज अ NEET एस्पिरेंट्स हम ये सोचते हैं कि बायोलॉजी एनसीईआरटी पढ़ना सिर्फ इनफ है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। केमिस्ट्री के एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर तुमने दो हज़ार तेईस का पेपर देखा होगा तो शायद तुम्हें ये चीज पता चल गया होगा। केमिस्ट्री का एनसीईआरटी सिर्फ पढ़ना ही नहीं बल्कि एक्सरसाइज के क्वेश्चन और इन चैप्टर के क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि मेरे मार्क्स एक सौ पैंसठ आए थे आउट ऑफ वन एटी इसी के वजह से। और दूसरी मिस्टेक है using multiple reference book for theory reading. मैं तुम्हें रियलिटी बता रहा हूं, NEET के प्रिपरेशन के लिए एनसीईआरटी बहुत ज्यादा सफिशिएंट है। अगर आप एनसीईआरटी को ही दस बार बारह बार पढ़ लोगे ना तो आपको रियलाइज होगा यार ये लाइन इतना इंपॉर्टेंट था, मुझे पता नहीं चला था। यार instead of reading multiple books for theory, आप एनसीईआरटी को बार बार पढ़ो, वो तुम्हारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लगता है कि कोई एनसीईआरटी का लाइन समझ में नहीं आया तो आप वहां पे कोचिंग के मॉड्यूल्स का रेफरेंस ले सकते हो। तीसरा मिस्टेक है जो लाखों NEET स्टूडेंट्स हर साल करते हैं, वो ये है कि यार लास्ट में जाके वो डू और डाई या फिर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के पीछे, इंपॉर्टेंट टॉपिक के पीछे भागने लगते हैं। मैं तुम्हें बता रहा हूं कि अगर तुम्हें NEET में सच में सिलेक्शन चाहिए तो सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ के कभी सिलेक्शन नहीं होगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ के तुम्हारा हो सकता है कि मार्क्स इंप्रूव हो जाएगा, लेकिन कभी सिलेक्शन नहीं होगा, कभी नहीं होगा। मैं तुम्हें बता रहा हूं यार बहुत सारे NEET स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं एनसीईआरटी के हर एक लाइन को ऑपरेशन कर देते हैं, इतना बार पढ़ते हैं उसको, उन्हें हर एक लाइन का नॉलेज हो जाता है कि यहां से ये क्वेश्चन बन सकता है। और आप सोच रहे हो कि सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ के तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। तुम्हें हर एक टॉपिक, हर एक चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ना पड़ेगा सो that कि तुम छह सौ प्लस भी एटलीस्ट स्कोर कर पाओ। और चौथा मिस्टेक है थिंकिंग that कि video lecture is enough to clear concept. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप वीडियो लेक्चर देख लेते हो, आप अगर आज वीडियो लेक्चर देखते हो उसका कुछ पार्ट आपको याद रहेगा, लेकिन NEET के समय में आपको कुछ नहीं याद रहेगा, आप सब कुछ भूल जाओगे। अगर तुम्हें किसी कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीखना है, अच्छे से लर्न करना है, तो आपको वीडियो लेक्चर के साथ साथ या फिर क्लासरूम लेक्चर के साथ साथ आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। क्वेश्चन प्रैक्टिस ही नहीं बल्कि आपको यह भी समझना है कि किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें किस प्रकार से जो कॉन्सेप्ट हम सीखे उसको अप्लाई करेंगे, किस प्रकार से मिनिमम टाइम में क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो ये चीज भी आपको स्टार्टिंग से प्रैक्टिस करनी है, सिर्फ वीडियो लेक्चर देखने से सिलेक्शन नहीं होगा। पांचवा मिस्टेक है reading N C E R T in wrong. बहुत सारे NEET स्टूडेंट्स ये करते हैं यार एक हाईलाइटर उनको मिल जाता है, पता नहीं कहां से मिल जाता है, और वो एनसीईआरटी के लाइन को हाईलाइट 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 कर देते हैं। यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि एनसीईआरटी के लाइन को आप हाईलाइट कर दोगे तो आपका प्रिपरेशन हो गया। यार एनसीईआरटी को आप प्रॉपर तरीके से पढ़ोगे, और प्रॉपर तरीके से पढ़ने का मतलब ये हुआ कि आप एनसीईआरटी के हर एक लाइन जब पढ़ रहे होगे ना, तो लाइन को पढ़ते समय आप वहां पे सोचो, एक बार रुक के सोचो कि ये लाइन से किस प्रकार का क्वेश्चन बन सकता है, ये लाइन से मैच the following बना सकता है, ये लाइन स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में आ सकता है। तो आप जब एक एन सी ई आर टी के लाइन को प्रॉपर तरीके से ऑपरेशन करोगे ना तो वहां से आपको दिखेगा कि इस प्रकार से क्वेश्चन बन सकता है। एक और बात कि जब आप एन सी ई आर टी में कोई डायग्राम देखते हो, कोई टेबल देखते हो, तो वहां पे फोकस करो कि डायग्राम का लेबलिंग क्या है। अगर लेबलिंग को हटा देगा तो क्या हम डायग्राम के लेवल को कर सकते हैं, डायग्राम के नीचे क्या लिखा हुआ है, जितने भी टेबल है टेबल को प्रॉपर तरीके से देखो। अगर कोई टेबल में से एक ऑप्शन हटा देगा तो वहां पे हम क्या पुट करेंगे। तो एन सी ई आर टी को आपको प्रॉपर तरीके से पढ़ना है और ये चीज आपको बायोलॉजी और केमिस्ट्री दोनों में करना है। और याद रखना कि बायोलॉजी में आपको समरी भी पढ़ना है। और छठा मिस्टेक जो बहुत सारे NEET एस्पिरेंट्स करते हैं वो ये कि सिर्फ थ्योरी पढ़ने पर ज्यादा फोकस करते हैं। यार सिर्फ थ्योरी पढ़ने से नहीं होगा, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अगर आपसे फिजिक्स में क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो ठीक है, एक्सप्लेनेशन देखो, टीचर से पूछो, फ्रेंड से पूछो, लेकिन आप सीखो। आपका सीखना बहुत जरूरी है। अगर आप सीखोगे नहीं तो एग्जाम में नए नए क्वेश्चन जब आएंगे तो आप कैसे सॉल्व करोगे। तो वहां पे आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस शुरू से आप जब प्रिपरेशन कर रहे हो उस समय से ही आपको आदत डालनी है कि एटलीस्ट सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हर रोज हम सॉल्व करें। और आठवां मिस्टेक है not completing syllabus on time. ऐसे लाखों स्टूडेंट्स होता है ना जिसका हर साल यार लास्ट के समय तक सिलेबस ही कंप्लीट नहीं होता है। अगर आपको NEET में सिलेक्शन चाहिए तो एटलीस्ट फरवरी तक आपका सिलेबस पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाना चाहिए और दो तीन बार आप रिवाइज भी कर लोगे। उसके बाद आपके पास जो दो मंथ बचेंगे उस मंथ में आप टेस्ट वगैरह दोगे। और अगर आप पीडब्ल्यू के यकीन थ्री पॉइंट ओ बैच से पढ़ाई कर रहे हो तो आप बिल्कुल मत सोचो कि आपका सिलेबस खत्म होगा कि नहीं, आपका सिलेबस एकदम टाइम पे खत्म भी हो जाएगा और आपके पास सफिशिएंट टाइम भी मिलेगा। यार पीडब्ल्यू सबसे मोस्ट रेपुटेड प्लेटफॉर्म है अभी, जहां पे आपको इंडिया के बेस्ट टीचर आपको मिलते हैं। पिछले NEET टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में अच्छे रिजल्ट भी यहां से आए हैं। मैं थोड़ा सा बैचेस के बारे में डिटेल बताता हूँ। यकीन थ्री पॉइंट ओ बैच जो कि ड्रॉपर स्टूडेंट्स के लिए है, जिसका प्राइस थर्टी सिक्स हंड्रेड है। Arjuna NEET three point O batch जो कि क्लास इलेवेंथ स्टूडेंट्स के लिए, जिसका प्राइस थर्टी सिक्स हंड्रेड है। और Lakshya NEET three point O two thousand twenty four batch जो कि क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए है, जिसका प्राइस थर्टी फाइव हंड्रेड है। तो यार ये सारे बैचेस है पीडब्ल्यू के, जिसमें आपको इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज मिल जाएंगे, जिसमें आपका क्लासेज होगा वीक में छह दिन होगा और हर रोज आपका तीन क्लासेस होगा और जितने भी क्लासेस होंगे क्लासेस के बाद आपको डी पी पी मिलेंगे और वो डी पी पी के आपको प्रॉपर सॉल्यूशन भी मिलेगा। इन बैचेस के अलावा आपको चैप्टर वाइज रिवीजन करने के लिए एक और कोर्स है, छोटा सा कोर्स, जिसका प्राइस फोर्टी नाइन रुपीज है, जिसमें आपको वन शॉट वीडियो लेक्चर और पचास क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे। और ये जितने भी बैचेस है इन बैचेस का सेपरेट स्टडी मटेरियल्स भी है, जिसको आप परचेज करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और किसी भी बैचेस को अगर आप परचेज करना चाहते हो तो एक कोड यूज कर सकते हो A P R one five zero, जहां से आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। मिस्टेक नंबर आठवां ये है कि don't skip any topic any chapter for last time. बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं ना जो ये सोचते हैं यार ये टॉपिक इजी है, इसको हम लास्ट समय में कर लेंगे, ये टॉपिक छोटा सा इसको हम लास्ट समय में कर लेंगे। लेकिन यार मैं तुम्हें बता रहा हूँ NEET के प्रिपरेशन में सबसे लास्ट फेजेस में जो तुम्हारा प्रेशर रहेगा ना वो सबसे ज्यादा रहेगा। उस समय तुम चाहोगे कुछ नया चैप्टर कुछ नया टॉपिक पढ़ ले तो बिल्कुल भी तुम नहीं कर पाओगे। इवन तुम्हारा सिलेबस भी सही तरीके से कंप्लीट नहीं हो रखा होगा। और जो भी चैप्टर जो भी टॉपिक अगर तुम छोड़ रखे हो तो समय निकाल के उसको अभी ही कंप्लीट कर लो, लास्ट के फेजेस के लिए मत छोड़ना, क्योंकि तुम उस समय कंप्लीट नहीं कर पाओगे। नाइन्थ मिस्टेक है don't skip basic and small chapters. बहुत सारे छोटे छोटे चैप्टर्स हैं, लाइक एनवायरमेंटल केमिस्ट्री हो गया, प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो गया, पॉलीमर हो गया, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ हो गया, बायोमोलिक्यूल्स हो गया, यूनिट डायमेंशन हो गया, मेजरमेंट्स हो गया। ये सारे जितने भी चैप्टर्स हैं ये छोटे छोटे चैप्टर्स हैं जिसको हम स्किप कर देते हैं। इन सारे चैप्टर से बहुत सारा क्वेश्चन आता है और इन चैप्टर्स को अभी ही टाइम निकाल के कंप्लीट कर लो और दो तीन बार पढ़ो, क्योंकि ये सारे चैप्टर जो इसमें फिक्स दो तीन क्वेश्चन आते ही हैं। दसवां नंबर मिस्टेक है not practising mock test. यार अगर ये मिस्टेक कर रहे हो तो कभी सोचना मत कि तुम्हारा सिलेक्शन होगा। मॉक टेस्ट का प्रैक्टिस तुम्हें अभी से आठ महीने तक लगातार करना पड़ेगा। और एक और चीज समझ लो कि पूरे NEET के प्रिपरेशन में तुम्हें at least sixty plus mock test देना पड़ेगा। और सिर्फ मॉक टेस्ट देने से कुछ नहीं होता है, मॉक टेस्ट की प्रॉपर एनालिसिस तुम्हें करनी पड़ेगी। प्रॉपर एनालिसिस करने का मतलब तुमने कोई क्वेश्चन रॉन्ग क्यों करा, तुमने कोई क्वेश्चन सही क्यों करा। तुम्हारे पास एक मिस्टेक नोट्स भी होना चाहिए जिसको तुम लास्ट के समय में जाकर रिवाइज करोगे। ग्यारहवां नंबर मिस्टेक है कि not practising O M R sheet. यार NEET के प्रिपरेशन में अगर आप ओ एम आर शीट प्रैक्टिस नहीं करते हो तो हो सकता है कि यार जब आप बबलिंग करते हो ना तो बबलिंग करते समय कुछ ना कुछ आपका गड़बड़ी हो जाएगा। अगर आपका एक क्वेश्चन भी ऊपर नीचे हो गया तो आपका पूरा का पूरा बबलिंग खराब हो जाएगा, जो कि आपको पता भी नहीं चलेगा। तो हो सकता है कि अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर गलत कर दिए, फिर आपको इस प्रकार से O M R sheet print out करवा लेना है और आपको इस प्रकार के ओ एम आर शीट को रूम पे प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है, सो that कि आपको एक आइडिया मिल पाए कि ओ एम आर शीट को हम कैसे फिल करेंगे एग्जामिनेशन में। बारहवां नंबर मिस्टेक है रिवीजन नहीं करना। रिवीजन बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि आप किसी चीज को माइंड में स्टोर कर पाओ। देखो यार सिर्फ पढ़ने से नहीं होता है, पढ़ते बहुत लोग हैं लेकिन माइंड में आपको कितना चीज है वो डिपेंड करता है कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं। क्योंकि NEET के एग्जामिनेशन में ना ही आप अपना नोट्स लेके जाने वाले हो, ना ही अपना वीडियो लेक्चर लेके जाने वाले हो और ना ही अपना एन सी ई आर टी लेके जाने वाले हो। तो आप कितना चीज माइंड में रख के जाते हो वही आपका सिलेक्शन वहां पे डिसाइड करता है। तो आपको रिवीजन एंड रिकॉल करना बहुत ज्यादा जरूरी है सो that कि आपका प्रिपरेशन बहुत ज्यादा बिल्ड हो, आपको कॉन्फिडेंस भी आए। तो रिवीजन करना बहुत जरूरी है। और जब भी आप रिवीजन करते हो तो रिवीजन के टाइम को धीरे धीरे डिक्रीज भी करना सो that कि लास्ट के समय में आप पूरे के पूरे एन सी ई आर टी को भी एक दिन में रिवाइज कर सकते हो आसानी से। तेरहवां नंबर मिस्टेक है कि following multiple question bank for solving question. यार देखो क्वेश्चन बैंक जो होता है ना उसमें आप स्ट्रिक्ट रहो। अगर आप कोई भी बुक को यूज कर रहे हो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, सिर्फ उस बुक को अच्छे तरीके से सॉल्व करो। देखो यार मैं तुम्हें लिटरली बता रहा हूं कि सौ क्वेश्चन सॉल्व करने से नहीं होता है। अगर आप पचास क्वेश्चन को भी सॉल्व कर रहे हो लेकिन अच्छे तरीके से सॉल्व कर रहे हो, उसमें जो बताया गया, जो कॉन्सेप्ट सिखाया गया उसको तुम अच्छे तरीके से सीख रहे हो, तुम्हारा प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो जाएगा। क्वेश्चन बैंक को जब आप सॉल्व करते हो तो उस समय याद रखना है कि हमें मल्टीपल क्वेश्चन बैंक को सॉल्व नहीं करना है, एक क्वेश्चन बैंक को चैप्टर वन से लेकर चैप्टर लास्ट तक पूरे के पूरे सॉल्व करना है। अगर आपको लगता है कि कुछ भी और एक्स्ट्रा चाहिए तो आप मॉड्यूल यूज करो, ना कि यार फैंटेसी की वजह से चार पांच क्वेश्चन बैंक और उठा के ले आए और उसको सॉल्व किए जा रहे हैं। फोर्टीन्थ मिस्टेक है जो कि सबसे बड़ी है, जैसे जैसे आपका NEET नजदीक आएगा आपके ऊपर एक प्रेशर आना शुरू हो जाएगा, सिलेबस का, सिलेक्शन का, पेरेंट्स का। ये प्रेशर के साथ भी आपको पढ़ाई करना बहुत जरूरी है। इस प्रेशर में आप डीमोटिवेट नहीं होना, क्योंकि लास्ट का समय बहुत क्रूशियल होता है। अगर लास्ट के समय में आप मेहनत नहीं करते हो तो हो सकता है आपका सिलेक्शन नहीं भी होगा। तो इस समय में आप खुद को कूल रखना, जितना शांत रखोगे ना उतना ज्यादा बेहतर आप परफॉर्म कर पाओगे एग्जामिनेशन में। एग्जामिनेशन में भी आपको प्रेशर नहीं लेना, एकदम कूल होकर पेपर को अटेम्प्ट करना होता है। वो चीज की प्रैक्टिस आप मॉक टेस्ट से ही करना। ये फिफ्टींथ नंबर मिस्टेक ये है कि study to learn not to clear exam. ऐसा अगर आप सोचते हो तो आप गलत हो। देखो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको सीखने के लिए पढ़ाई करना है, मैं एग्री करता हूं, लेकिन यार आपको एग्जामिनेशन क्रैक करना है, ठीक है। एग्जामिनेशन क्रैक करने के लिए आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाई करना पड़ेगा। मतलब अगर आप कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो वहां पे आप ये सोचो कि इस प्रकार क्वेश्चन अगर एग्जामिनेशन में आ जाएगा तो हम वहां पे कैसे सॉल्व करेंगे। नॉलेज बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास होता है, लेकिन वो भी एग्जामिनेशन में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं क्योंकि उसका preparation exam point of view से नहीं होता है। तो ये भी तुम्हें सोचना है, study to get knowledge it is okay, but we should also study to clear exam.
यार ये कुछ मिस्टेक थे जो मुझे लगा आपको बतानी चाहिए। अगर आप कर रहे हो रुक जाना, हो सकता है कि आपका सिलेक्शन नहीं भी होगा अगर आप इन सारे मिस्टेक्स को करोगे। बाकी जो भी और छोटे मोटे मिस्टेक्स होंगे मैं आपको टेलीग्राम वगैरह पे बताता रहूंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल का ये लिंक है, इसको आप ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा, वहां से आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Thank you so much for watching this video. Video को शेयर जरूर कर देना। बाय, टेक केयर, पढ़ाई करते रहना।